हेलो अब्रीवान विल्कम टू मैं कीचेन आज हम बनाएंगे ओल की सबजी तो इसके लिए मैंने ओल को छुटा-छुटा करके काट लिया और चना दाल को मैंने दो घंडे के लिए भीगा लिया था और यह मसाले के मैंने आद्राक लेह सून टामाटार और प्याच को छुटा करते हैं पोल को नमाक और हल्दी डालकार अच्छे से उवाल लेंगे हल्दी पावडर अच्छे से बोईल होते होते हैं मसाला पीस लेंगे अच्छा दाल को एक सीटी लगा देंगे लमग हल्दी डालकर कड़ाई में मैंने सोर्शों का तेल गरम कर लिया अभी इसमें हम एक बोईल किया हुआ ओल सेलो फ्राइ कर लेंगे मैंने सेलो फ्राइ कर लिया भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे इसमें मैं सोर्शों का तेल यूज कर रहे हुँँआ कड़ाई में जो तेल बचा था उसी तेल में तेस पत्तार शुकी मेची और जीरा डाल देंगे अब ही आम अधरा क्लेसून प्याज और ट्रमाटर का पेस्ट मैंने एक इसाद में कर लिया था वो डाल देंगे थोड़ासा लाल मीच पावड़ार थोड़ासा आस्पेरी मीच पावड़ार थोड़ासा हल्दी और थोड़ासा नमाक और मसाले काम अच्छे से भूल लेके मसला अच्छे से भूल गया है अभी बैल किया हुआ चना दाल डाल लेंगे तो हमड़ी दो अबनेट चला लेंगे अबिया हम ओल डाल देंगे दिसको भी मसाले केसा अच्छे से भूल लेंगे अबिया हम एक कब गुमुना पाने डाल देंगे और इसको दास मिट हम सीम में पकाएंगे अबिया है अब बन के तैयार हो गया अभी ऊपर में थोड़ा सम देशी गी डाल देंगे और थोड़ा सम चीनी डाल देंगे यह तीखा और नमक का बैलन्स करता है और थोड़ा धनिया पत्ति डाल देंगे इसको अच्छे सम मिक्स कर लेंगे आप चाहो तो ग्रेवी कंबसी रफ सकते हो अभी हम प्लेट में निकाल लेंगे एक कर देंगे वाउम झाल ऑग त्व यँ झाल